हेलो गाइज, मैं अभिषेक शर्मा आपका TECHNICAL CLASSES में स्वागत कर रहा हूं और मैं यहाँ पे आज बात कर रहा हूं आपके सामने हीट एंड mass transfer की प्रॉब्लम, जो कि है स्टेडी स्टेट कंडक्शन के लिए। तो मैंने आपके सामने एक यहाँ पे एक प्रॉब्लम ली है, तो उस प्रॉब्लम को पहले समझ लेते हैं और उसको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर लेते हैं कि उस प्रॉब्लम के अंदर है क्या है। तो यहाँ पे बोला है उन्होंने कि a stainless steel tube with inner diameter is a 12 mm thickness 0.2 mm and the length of the 50 centimetre is heated electrically. कि यहाँ पे आपको एक ट्यूब की बात कर रहे हैं जिसके अंदर आपको डायमीटर दिया है, उसकी थिकनेस दी है और उसकी लेंथ दी है, और उसको अपन गर्म कर रहे हैं किसी इलेक्ट्रिकली, जो भी आपके पास कुछ डिवाइस है उसके through. The entire fifty, 15 kilowatt of the heat energy generated in the tube is transferred through its outer surface. Work out the intensity of the current flow and the temperature drop across the tube wall. For the tube material take thermal conductivity. तो यहाँ पे जो थर्मल कंडक्टिविटी आपको दी है वो कितनी दी है मैं आपको बता देता हूँ कि के की वैल्यू आपको यहाँ पे गिवन दी है zero sorry eighteen point five, eighteen point five watt per metre degree centigrade. और उन्होंने बोला कि एंड द स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, जो कि आपको स्पेसिफिक रेजिस्टेंस दिया है इस क्वेश्चन के अंदर, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस वो कितना दिया है आपको 0.85, जो कि मैं पहले लिखने वाला था, ohm M M square per metre. तो यहाँ पे आपको ये वैल्यूज गिवन दी है। तो आपको पता होगा कि जब भी अपन स्पेसिफिक रेजिस्टेंस की बात करते हैं तो अपन उसको किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, रो से रिप्रेजेंट करते हैं। क्योंकि यहाँ पे आपकी वैल्यू सेंटीमीटर एम एम में दी है तो मैं उसको क्या करूँ, चेंज कर लेता हूँ इन अ सेंटीमीटर। तो आप नोटिस करना 0.85 मुझे गिवन दिया है, ओम की वैल्यू मुझे दी है, एम एम को अगर मैं सेंटीमीटर में चेंज करूँगा तो मुझे पता है कि एक एम एम के अंदर ten to power minus one centimetre होता है, तो मैं उसको लिख सकता हूँ सेंटीमीटर ओवर टेन का होल स्क्वायर ओवर, आपको पता है कि एक मीटर के अंदर आपका 100 सेंटीमीटर होता है। तो मैं इस पैरामीटर को चेंज करता हूँ क्योंकि आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये पैरामीटर मेरे नीचे जाएगा तो 100 हो जाएगा, और ये नीचे से ऑलरेडी जो क्वांटिटी है वो मेरे पास 100 दे रखी है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि ten to power minus four हो जाएगा, और उसके अंदर जब मैं इस क्वांटिटी को लेकर जाऊँगा तो मेरे पास जो वैल्यू निकलेगी कितनी आएगी, eight point five into ten to power minus three ohm centimetre, क्योंकि यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर बनेगा और यहाँ सेंटीमीटर होगा तो एक सेंटीमीटर कट जाएगा, तो यहाँ पे मेरी ये रो की वैल्यू बनेगी जिसको बोलते हैं स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। तो आपको फॉर्मूला पता होगा कि जो आपका एक्चुअल रेजिस्टेंस होता है कि resistance is equal जो कि इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस होता है रो एल ओवर ए। तो यहाँ पर आपके जो पैरामीटर्स गिवन दिए थे, जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि लेंथ दी आपको 50 सेंटीमीटर और जो कि एरिया मुझे निकालना है क्योंकि होलो सेक्शन है तो उस सेक्शन के लिए मुझे यहाँ पे डायमीटर गिवन दिए 12 M M and the point two. तो यहाँ पे मेरे को इसका डायमीटर रिप्रेजेंट करना पड़ेगा, तो रेडियस निकाल के इसकी वैल्यूज़ को पुट करना पड़ेगा। तो 8.5 ten to power minus three, length आपको सेंटीमीटर में दे रखी है तो मैं सेंटीमीटर में पुट करूँगा क्योंकि ये वैल्यू मेरी सेंटीमीटर के अंदर ही है। और एरिया को मैं चेंज कर रहा हूँ पाई आर स्क्वायर, तो R one square minus R two square, क्योंकि यहाँ पे जो वैल्यू दे रखी है उसको मैं रिप्रेजेंट करूँगा पहले रेडियस की फॉर्म में, तो ये 0.6 हो जाएगी क्योंकि डायमीटर दिया है तो ये मेरी 6 एम एम होगी, तो सेंटीमीटर में चेंज करूँगा तो 0.6 सेंटीमीटर हो जाएगी, क्योंकि थिकनेस ऐड करूँगा तो 0.62 सेंटीमीटर हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं वैल्यू पुट कर रहा हूँ 0.62 का होल स्क्वायर माइनस के 0.6 का होल स्क्वायर। आपको ये वैल्यू सॉल्व करनी है बाय यूजिंग द कैलकुलेटर, क्योंकि मेरे पास ये वैल्यूज ऑलरेडी है, क्योंकि मैंने सॉल्व कर रखी है, मेरे पास कैलकुलेटर है। तो please solve this value, then get the answer for the resistance. तो रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी निकल के आ रही है यहाँ पे, आर की वैल्यू जो निकल रही है वो निकली 5.548। अगर कुछ मिस्टेक आती है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि रेजिस्टेंस की वैल्यू ये नहीं निकल रही थी। पावर जनरेट करते हैं क्योंकि मेरे पास आई की वैल्यू दे रखी है, देन मेरे पास रजिस्ट सॉरी मेरे पास रेजिस्टेंस की वैल्यू है और पावर की वैल्यू मेरे को गिवन दी है। तो आपको पता है पावर कितने मेरे पास 15 किलो वाट, रेजिस्टेंस मेरे पास है, तो मैं यहाँ से आई की वैल्यू निकाल सकता हूँ। तो देखते हैं तो intensity of the current flow कितना निकलेगा, इंटेंसिटी ऑफ करंट फ्लो कितना निकलेगा आपका I square R, then I square is equal Q over R, then I is equal, then I is equal under root Q over R. Then Q की वैल्यू अपने पास है तो मैं इसको चेंज करूंगा 15,000 वॉट ओवर रेजिस्टेंस, जो कि आपके पास वैल्यू 5.548। Now solve this value then get the right answer. The I की वैल्यू कितनी निकल के आएगी आपके पास 52 एम्पियर। तो ये मेरे से एक चीज़ पूछी गई थी क्वेश्चन के अंदर कि आपकी करंट की वैल्यू कितनी होगी, तो वो अपन ने निकाल लिया है कि करंट की वैल्यू कितनी निकल के आएगी, कि work out the intensity of the current flow, तो ये अपन ने निकाल लिया है।
सेकंड चीज़ आती है टेम्परेचर ड्रॉप। अपना टेम्परेचर ड्रॉप कितना होगा, क्योंकि सिलेंड्रिकल बॉडी की बात की गई है तो मुझे पता है कि Q is equal जो फॉर्मूला था two pi K L, this is a temperature difference, तो मैं डेल टी से रिप्रेजेंट करूंगा क्योंकि वही पूछा है मेरे से। Then log base E R two over R one, जो कि वैल्यू अपन अभी निकाल चुके हैं। तो यहाँ पे वैल्यू पुट करते हैं कि जो आपकी Q की वैल्यू दिस इज 15,000, तो 15,000 इज 2 पाई के और L, then the temperature difference over log base E R two over R one. Value put कर देता हूँ मैं, 15,000 टू पाई के की वैल्यू उन्होंने ऊपर गिवन दी थी, जैसे मैंने बताया था आपको 18.5 इंटू टेम्परेचर डिफरेंस मुझे निकालना है, log base E 0.62 over 0.6। Clear? आप इसको मीटर में सेंटीमीटर में किसी में भी लगा सकते हैं, then you, then you will get the right answer. तो यहाँ से देखिए ये वाला पार्ट मेरा सॉल्व हो जाएगा पूरा का पूरा। जब मैं इसको सॉल्व करूँगा तो मेरे पास जो वैल्यू निकल के आएगी वो कितनी निकल के आएगी देख लीजिए कि this is a 15,000 in a right hand side and sorry left hand side and the right hand side को सॉल्व करके आया 1771.58 डेल टी। यहाँ से जो आपकी टेम्परेचर ड्रॉप की वैल्यू निकल के del T over 15,000 over 1771.58, तो डिवाइड दिया कितना निकला 8.467 डिग्री सेंटीग्रेड। तो this is the right answer. तो उन्होंने यही दोनों आंसर पूछे थे, एक ये आंसर पूछा था मेरे से और एक टेम्परेचर का आंसर पूछा था। तो this is my first one answer, this is my second one answer. Guys अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, समझ में आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना। Thank you for watching guys, thank you guys, please, uh, TECHNICAL CLASSES को सपोर्ट करते रहिए अच्छे तरीके से। Thank you for watching guys, thank you.